अगर आपको 50 मिटर का ब्रिज नहीं बना सकते तो आपने तोड़ा क्यों आपके पास इतनी शमता नहीं है तो आपने ये काम क्यों किया हमें ये सवाल करना है हमारे पॉलिटिशन से हमें ये सवाल करना है हमारे गौवर्मेंट से हैंकॉख ब्रिज 5 साल होने के बाउजूद अपने हाथों में माई के लिए रास्तों में गलियों में आवाज लगाने वाले मुकामी मकीन कमला कर शिने हो है जो मुंबई के हैंकाउक ब्रीज को लेकर आवाज लगा कर उसकी गमशूदगी का हवाला देते हुए उसे तलाज करने के लिए कह रहे हैं मैं डोंगरी का रहने वाला हूँ यह ब्रिज तोड़ने के पहले से मैं इसके इक्यूं तोड रहे इसके पिछे लगाता और जब पता चला कि यह ब्रिज बिल्कुल डेंजर नहीं था बलकि इनको ACDC करने के लिए इन्होंने यह तोड़ा है तो पबलिक को इन्होंने मेरे पास है और मैंने इसलिए उन्होंने जूटे सब्मिशन के इसलिए मैंने उनके उपर सिवडी कोर्ट में केस भी डाला हूँ अब जहां तक हैंकोग वीच का सवाल है और भी उसको काफी टाइम लग सकता है इसलिए कि आपने देखा होगा कि सामने जो रेल्वे की क्या मुंबई का मजगाओं दोंगरी पाई धूनी भिंडी बजार जैसे मुस्लिम अक्सर यती अलाकों की अवाम के लिए हैंकोग गिरिज किसी ने मस्ते कम नहीं बीदे पाँच बर्सों से यहां की आवाम को दस मिनट के सफर से करने के लिए मजूदा वक्त में डेड़ घंटे का वक्त लगता है हाला कि मुकामी लोगों ने इसके लिए कई बार आवाज उठाई लेकिन इस आवाज का आसर इंतिसामिया पर बिल्कुल भी नहीं हुआ मुंबई से एटीवी भारत के लिए शाहिद अंसारी